इस देश के लोग तंत्र को मेरे परिवार के खूंड नहीं सिचा है ये पूरी सरकार, ये सारे मंद्री, ये सारे सांसर एक आदमी को बचाने के क्यों इतनी कोशिश करता है इस अडानी में है क्या कि इसको आप सारी संपत्ति देरे उदेश की वी सो हजारों क्रोड शेल कंपणियों में इनकी है और आप इन पे इंक्वाईरी नहीं कर सकते हैं ये अडानी है कौन कि आप सब उनका ना मुझते ही वख्रा जाते हैं और उनके उनकों बचाने में लग जाते हैं कबी-कबी मैं सोचती हूं मुझे समझ में नहीं आता कि पब्लік क्या सोच रही है क्या देख रही है क्या हो रही है आप गयास के सिलिंडर के लिए हजार रपे दे रहे हैं और यहां आपकी सारी समपत्ति किसी को सौपी जा रही है तो बहुत गरबड़ बहुत गलत हो रहा है और ये लोग तंतर के लिए ठीट नहीं है ये जदिश के लिए ठीट नहीं है जो सोचता है कि तमाम एजंसियों को लगा कर हम पे छापे मार कर हमसे कुछ भी करते हमको हमें डराएंगे वो गलत सोचते हैं यहाँ पे बैठे हुए मेरे मन में एक पुरानी बात आई 32 साल पुरानी बात है मई 1991 की बात है मेरे पिता की शव यात्रा तीन मूर्थी भवन से निकल रही थी अपनी वहां के साथ और अपने भाई के साथ हम एक गाड़ी में बैठे थे सामने भारतिय सेना की एक ट्रक थी फूलों से लदी हुई थी उसके उपर मेरे पिता जी का शव था थोड़ी देर काफिला चला पांच-दस मिन्ट चला फिर राहुल कहने लगे मैं उचरणा चाहता हूँ तो माँ ने मना किया उस समय सुरक्षा का भी बहुत उथा तो माँ ने का नई तुम उचर नहीं सकते राहुल ने जिद की नहीं मैं उतरूंगा मैंने मां से का मां उतरने दो राहुल गारी से उतरा उस सेना की ट्रक के पीछे खड़ा होके चलने लगा और तीन बूर्ती से लेके कड़ी धूप में अपने पिता के जनाजे के पीछे पीछे पैदल चलते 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 यहां पहुँचा इस जगे से इस जगे से कुछ चार सो पाच सो गस दूर यहां पर मेरे शहीद पिता के अंतिम संसकार मेरे भाई ने किये सुनिये वो चित्र मेरे दिमाग में अभी भी है मेरे मन में है मेरे पिता का सव इस तिरंगे जंडे में लपेटा गया था इस तिरंगे के नीचे मेरे पिता का सव था और उसके पीछे चलते चलते मेरा भाई यहाँ आया उस शहीद पिता का अपमान भरी संसद में किया जाता है उस शहीद के बेटे को आप देश द्रोही कहते हैं आप मीर जाफर कहते हैं उसकी आप मा का अपमान करते हैं आपके मंद्री मेरी मा का अपमान भरी संसद में करते हैं आपके एक मुख्य मंद्री कहते हैं कि राहुल गांदी को पता भी नहीं है कि उनका पिता कौन है आपके प्रधान मंत्री भरी संसद में खड़े होकर कहते हैं कि ये परिवार नहरू नाम को इस्तिमाल क्यों नहीं करता पूरे परिवार का अपमान करते हैं कश्मीरी पड़ित समाज के रिवास का अपमान करते हैं जिसके तहट एक बेटा अपने बाप के मरने पर पगड़ी पहनता है परिवार की परमपरा को आगे बढ़ाता है लेकिन आप पर कोई मुकदमा नहीं होता आपको दो साल की कोई सजा नहीं मिलती आपको जेल की सजा नहीं मिलती आपको संसद से कोई बाहर नहीं निकालता आपको मना नहीं करता कि आठ सालों के लिए आप चुनाओं नहीं लड़ सकते क्यों मैं पूछना चाहती हूं क्यों आज तक हम चुप रहे हैं हमारे परिवार का अपमान करते गए करते गए करते गए मेरे भाई ने क्या कहा संसद में वो मोदी जी के पास गए और उनसे गले लगे मेरे भाई ने कहा मैं आपसे नफरत नहीं करता हूं मेरे दिल में आपके लिए कोई नफरत नहीं है हमारी विचार धारा अलग है लेकिन हमारी नफरत की विचारधारा नहीं है तो मैं पूछना चाहती हूँ एक आदमी का कितना अपमान करोगे कितना अपमान करोगे क्या यही है इस देश की परंपरा आप परिवारवादी कहते हैं तो भगवान राम कौन थे भगवान राम को बनवास में भेजा गया उन्होंने अपने परिवार अपनी धर्ती के प्रती अपना धर्म निभाया क्या भगवान राम परिवारवादी थे क्या पांडव परिवारवादी थे कि वो अपने परिवार की संसकारों के लिए लड़े और हमें क्या शर्मानी चाहिए कि हमारे परिवार के सदस्य शहीद हुए इस देश के लिए कि इस जंडे में उनका खून है इस धर्ती में उनका खून है इस देश के लोग तंत्र को मेरे परिवार के खून ने सीचा है और जो सोचता है जो सोचता है कि हमें अपमानित करके हमें डराएंगे, हमें धमकाएंगे जो सोचता है कि तमाम एजन्सियों को लगा कर हम पे छापे मार कर हमसे कुछ भी करते हमको हमें डराएंगे वो गलत सोचते हैं हम डरने वाले नहीं हैं हम और मजबूती से लड़ेंगे हम इस देश के लोग तंत्र के लिए कुछ भी करने के लिए तयार है इस देश के लोग तंत्र को इसकी नीव कॉंग्रेस पार्टी के महान महापुर्शों ने की डाली है कॉंग्रेस पार्टी लड़ी इस देश की अजादी के लिए और आज भी इस देश की अजादी के लिए ही लड़ रही है कभी-कभी मैं सोचती हूँ मुझे समझ में नहीं आता कि पब्लिक क्या सोच रही है क्या देख नहीं रही है, क्या हो रहा है, क्या आपको दिख नहीं रहा है, कि आपकी सारी संपत्ती लूटी जा रही है, एक आदमी को दी जा रही है, गिने चुने उद्योग पत्यों को सब कुछ दिया जा रहा है, किसकी संपत्ती है, ये राहुल गांदी की संपत्ती है, ये PSU किसके हैं, किसके लिए बनाएं गए, आपके लिए बनाएं गए जो ऐसे एक के बाद एक इनको बेचे जा रहे हैं, दिये जा रहे हैं, इसी से तो आपका रोजगार आता है, छोटे उद्योगों से, छोटे व्यापारियों से, आपका रोजगार आता है, किसी बड़े अड रुपे दे रहे हैं और यहां आपकी सारी संपत्ती किसी को सौपी जा रही है राहूल गांधी जी ने क्या कहा अरे कौन सा इतना बड़ा जुर्म कर लिया कि आप से दो सवाल पूछ लिए जवाब नहीं दे पाएं ना धबरा गए और जो अंकारी होते हैं तानाशा होते हैं जब सवालों का जवाब नहीं दे पाते तो पूरी सत्ता को लेकर जंता को दबाने की कोशिश करते हैं जो सवाल उठाता है उसको दबाने की कोशिश करते हैं आपने कभी सोचा है आके खोलिए आपने कभी सोचा है कि ये पूरी सरकार ये सारे मंत्री ये सारे सांसद एक आदमी को बचाने की क्यों इतनी कोशिश कर रहे हैं इस अडानी में है क्या कि इसको आप सारी संपति देरे और देश की बीसो हजारो करोड शेल कमपनियों में इनकी है और आप इन पे इंक्वाइरी नहीं कर सकते ये अडानी है कौन कि आप सब उनका नाम उठते ही बखला जाते हैं और उनको बचाने में लग जाते हैं देखिए आप इस देश के देशवासी हैं ये देश आपका है ये लड़ाई आपकी है आज तमाम नौजवान बेरोजगार क्यूं है हम इस्तिहार तो देख रहे हैं वोडिंग देख रहे हैं Mother of Democracy लिखा है कहते हैं कि हमारी अर्थ के बस्ता बहुत तेजी से आगे बढ़ रही है तो इतने नौजवान बेरोजगार क्यूं है तो जहां जहां हम जाते हैं बेरोज़गार नौजवान क्यों दिखते हैं इतनी महंगाई क्यों हैं इतनी महंगाई क्यों हैं क्या आप इतने बड़े काम कर सकते हो लेकिन गैस सिलिंडर का दाम कम नहीं कर सकते हैं आप छोटे व्यापारियों की मदद नहीं कर सकते हैं आप बनवा सकते हैं, तो फिर आपकी सरकार किस काम की है, लोगों को दबाने के लिए है, या अडानी जी को आगे बढ़ाने के लिए है, तो आज ये समय आ गया है, कि हमें गंभीरता से सोचना पड़ेगा, ये सरकार पूरी कोशिश करती है कि आपका ध्यान भटकाया जाए, अब आप सोचिए, कन्या कुमारी से कश्मीर तक एक आदमी चला, उसके साथ लाखों लोग चले, क्या पैगाम लेके चला, किस लिए चला, उसके दिल में क्या भावना थी, कि लाखों लोग देश भर से उससे जुड के चले, समता एकता की भावना थी, आज आपके सारी मीडिया, आपके सारे मंत्री, आपके सारे सांसद, आपके सारे कारेकरता कह रहे हैं, कि राहुल जी ने विदेश जाकर देश का अपमान किया, राहुल जी ने एक वर्ग का अपमान किया, क्या एक आदमी, जो कन्या कु क्श्मीर तक चल के रोज रोज कहता है, कि इस देश को एक होना चाहिए, सब को समान दृष्टी से देखना चाहिए, क्या ये आदमी देश का अपमान कर सकता है। क्या ये आदमी एक वर्ग का अपमान कर सकता है तो ये आदमी क्या कर रहा है ये आपकी आवाज उठा रहा है ये क्या कह रहा है कह रहा है कि वरीबों को अपना हक दो नौजवानों को अपना हक दो महिलाओं को अपना हक दो यहीं तो कह रहा है और हक क्या है हक यह है कि जो आपका है वो आपके हाथों में जाना चाहिए किसी बड़े उद्योकवती के हाथ में नहीं जो प्रधान मंत्री जी के मित्र है यह है आपका हक उसी हक की लड़ाई लड़ रहा है तो आप समझे यह एक इंसान की बात नहीं है ये एक राहुलगांदी की बात नहीं है ये पूरे देश की बात है जब हम कहते हैं लोकतंत्र को बचाना है तो हम किस बात की बचाने की कह रहे हैं क्या कह रहे हैं हम लोकतंत्र क्या होता है खुल के जवाब मांगो सवाल उठाओ यही तो लोकतंत्र है इतनी महंगाई क्यों है, हमारे लिए रोजगार क्यों नहीं बनाएं, लेकिन आज यही हखाब से छीना जा रहा है, और आपका ध्यार इधर उधर भटकाया जाता है, और इतनी चीजों को फैलाया जाता है, जो सच नहीं है, जूटों को फैलाया जाता है, आप सोचिए, राह Cambridge से उनोंने Economics में Master's Degree M. Phil degree उनको मिली आप उसको पपू बनाते हैं पूरे देश भर में आपकी सहायता के साथ मेरे मीडिया के दोस्तों degree आपने देखी नहीं सचा ही आपने देखा नहीं उनको पपू बना दिया पिर पता चला कि ये पपू तो यात्रा में निकला या और पता चला कि ये तो पपू है यह नहीं इसके साथ तो लाखों लोग चल रहे हैं ये इमानदार भी है ये सब बातों को समझता भी है ये जनता के बीट जा रहा है जनता की समस्याओं को सुन रहा है तो जनता इसके साथ चली जा रही है तो घबरा गए घबरा गए कि राहुल गांधी ने संसद में वो सवाल उठाए जिनका उनके पास जवाब नहीं है क्या किया सुन लीजिए एक तरफ से हसी भी आती है कि एक आदमी को रोकने के लिए इतना सारा करना पड़ा जिस आदमी ने राहुल जी के खिलाफ सूरत में कंप्लेंट लगाई आपको मालूम है कि पिछले साल उसने खुद के चेहरी में जाके बोला इस पे आप स्टे लगा दीजिए एक साल के लिए अपने ही केस पे स्टे लगवाया फिर वापस कब गए केस खुलवाने के लिए राहुल गांधी के संसद में अडानी के भाशन देने के एक हफ़ते बाद एक हफ़ते बाद वो आदमी वापस जाता है कहता है केस खुल दीजिए अब हम तैयार है एक महीने के अंदर-अंदर जज कह देते हैं कि राहुल गांधी को दो साल की सजा मिलेगी आपने देखा इस देश में कितने केस हैं कि जेल में दसो साल के लिए पढ़े रहते हैं उनकी सुनवाई नहीं होती ये तो सुनवाई भी फट से हो गई जजमेंट भी फट से हो गई सजा भी फट से हो गई और आपने कह दिया अगले दिन कि आठ सालों के लिए ये चुनाओ नहीं लड़ सकते संसत से बाहर कर देंगे इनको वा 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 बहुत धहरिया है आप में अरे कायर हैं कायर है इस देश का प्रधान मंत्री लगा दो केस मुझ पर लगा दो केस मुझ पर जेल ले जाओ मुझे भी लेकिन सचाई यह है कि इस देश का प्रधान मंत्री कायर है अपनी सत्ता के पीछे छुपा हुआ है अहंकारी है और इस देश की बहुत पुरानी परंपरा है इस देश की बहुत पुरानी परंपरा है हिंदू धर्व की पुरानी परंपरा है कि अहंकारी राजा को जनता जवाब देती है और इस देश की बहुत पुरानी परंपरा है कि एहंगकारी राजा को ये देश पहचानता है मेरे परिवार ने मुझे एक चीज खाई है कि ये देश दिल से बोलता है और दिल से सुनता है ये देश सच्चाई को पहचानता है और मैं जानती हूं कि आज वो दिन है जब से सारा कुछ बदलने लगेगा मेरे मीडियों मीडिया के साथियों मैं आप से कहना चाहती हूं बहुत हो गया है बहुत हो गया है मैं जानती हूं आप पर कितना दबाव है मैं जानती हूं कि आपको लाइन भेजी जाती है कि आज आपको ये कहना है आज आपको ये लिखना है लेकिन आपकी एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है आज लोग तंत्र खत्रे में है अगर सरकार सवाल उठाने वाले को आठ सालों के लिए संसद से निकाल सकती है अगर कह सकती है कि तुम्हें चुनाओ लड़ने की ही अजासत नहीं है तो बहुत गरबड है बहुत गलत हो रहा है और ये लोग कंत्र के लिए ठीक नहीं है, ये इस देश के लिए ठीक नहीं है जब आप पत्रकार बने शुरू शुरू में जब आप काम के लिए आए तो आपके दिल में भी ये होगी बात कि देश के लिए मैं सचाई बोलूगा, मैं सचाई बोलूगी आज आप बोल नहीं पा रहे हैं, हिम्मत करिए, खड़े हो जाईए आप भी और जैसे खड़गे जी ने कहा, कि तमाम पार्टियों ने आज अपनी आवाज उठाई है उनका हम सब धन्यवाद देते हैं और हम सब को एक होना पड़ेगा इसलिए होना पड़ेगा, क्योंकि आज ये देश खत्रे में है आज इस देश की सारी संपत्ती, एक आदमी को सौपी जा रही है और उस आदमी को बचाने के लिए पूरी सरकार खड़ी हो जाती है बहुत गलत हो रहा है, अगर आज मेरे भाईयों और बहनों आप इसको पहचान नहीं पाएंगे तो इस देश को बहुत खत्रे में डाल देंगे इसलिए यहां खड़े हुए, महात्मा गांधी जी की समाधी के कुछी गज़दूर खड़े हुए मैं आपको याद दिलाती हूँ, कि कितनों ने इस देश के लिए अपना खून बहाया है कितनों ने इस देश की धरती, इस देश की आजादी के लिए अपना खून बहाया है यह अफसर हैं यहां, तैनात खड़े हैं इसी तरह से इनके भाई सरहत पिखड़े होते हैं हमारे लिए आज भी अपना खून बहा रहे हैं क्या इसके लिए क्या डानी जी के लिए कि अपने देश के किसान के लिए अपने देश के गरीब के लिए अपने देश के छोटे व्यापारियों के लिए महिलाओं के लिए, अपने बच्चों के भविश्य के लिए, हम सब अपनी जान देने के लिए तैयार है तो मैं आपसे आग्रे करती हूँ, मेरे देशवासियों, आखे खोल लो, समय आ गया है, डरो मत राहुल गांदी के शब्दों में डरो मत इनका सामना करने का समय आ गया है जुट हो जाओ, सामना करो इस देश की सच्चाई को उभारो इस देश की एकता को बनाए रखो और इस देश को आगे बढ़ाओ